विराज ने फिर से रायडू की गर्दन पर अपने बड़े दांत गड़ाए ही थे कि फिर से आई उस आवाज़ को सुनकर विराज पीछे हट गया। ये वही आवाज़ थी जिसने कुछ देर पहले रायडू को विराज पर हमला करने से रोका था। विराज और रायडू दोनों इधर उधर देखने लगा, लेकिन फिर से उन्हें वहां कोई नजर नहीं आया। परंतु इस बार रायडू ने उस आवाज़ को पहचान लिया था। उसे अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा था। वह शौक था। वह तुरंत अपने पैरों पर खड़ा हो गया, मानो उसे कोई एनर्जी बूस्टर मिल गया हो। वहीं रायडू को अपने पैरों पर खड़ा देख विराज ने फिर से उसे दबाचे लिया। रायडू पूरी ताकत से विराज को अपने से दूर करने की कोशिश कर रहा था। रायडू की गर्दन से पहले ही काफी खून बह चुका था। वह कमजोर भी होता जा रहा था। विराज फिर से उसकी गर्दन पर दांत गड़ाने के लिए पूरी ताकत लगा रहा था। तुम्हारी मौत मेरे ही हाथों लिखी है, विराज ने कहा। वह पूरी ताकत लगा रहा था। तुम महामहिम तक कभी नहीं पहुंच पाओगे, रायडू ने विराज का ध्यान भटकाने के इरादे से कहा। वह ज्यादा देर विराज को नहीं रोक सकता था। रायडू कमजोर पड़ता जा रहा था। धीरे धीरे विराज के नुकीले दांत उसकी गर्दन को उखाड़ने के लिए आगे बढ़ रहे थे। तभी अचानक से हवा के साथ एक साया आया और विराज को दूर एक तरफ फेंक कर दे मारा। विराज कई कलाबदियां खाता हुआ दूर जाकर गिरा। अचानक हुए इस हमले से वह हक्का बक्का रह गया। उसने नजरें उठाकर देखा तो रायडू के सामने एक लड़की खड़ी थी। उसकी बाल बिखरे हुए थे। विराज को उसका चेहरा और आंखें दिख नहीं रही थी, लेकिन फिर वह जानता था कि वह उसे ही घूर कर देख रही है। दूसरी तरफ अपने सामने उस लड़की को देखकर रायडू की आंखें खुली की खुली रह गई। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। इससे पहले कि रायडू कुछ कहता, विराज उस लड़की पर झपटा। किंतु जैसे ही वह उसके करीब पहुंचा, उसने अपने दाहिने हाथ से विराज को एक तरफ ऐसे फेंक दिया जैसे विराज कोई बॉल हो और वह बैटिंग कर रही हो। विराज को बहुत तेज गुस्सा आया। वह फिर से उठा और उसकी ओर झपटा, लेकिन इस बार भी वह एक तरफ जाकर गिरा। ये देखकर वह हैरान था। वह समझ गया कि यही वह दूसरी पंचभूत है। वह रायडू और उसे पंचभूत समझ रहा था। तभी विराज ने अपनी पूरी शक्ति इकट्ठा करना शुरू कर दिया। उसकी आंखें फिर से काली हो गई थी। उसके दांत फिर से बड़े होकर बाहर की ओर आ गए थे। उसके बाद वह उस लड़के के पास पहुंचा ही थी कि उसने विराज की गर्दन को पकड़ा और उसे हवा में उठा दिया। विराज छटपटाने लगा। उस लड़की की पकड़ इतनी मजबूत थी कि विराज उसकी पकड़ से छूट नहीं पा रहा था।
विराज ने अपना एक हाथ उसके चेहरे की ओर बढ़ाया। वह उसके बालों को हटाकर उसका चेहरा देखना चाहता था, लेकिन विराज का हाथ उसके चेहरे तक नहीं पहुंच रहा था। तभी उस लड़की ने विराज को सामने की ओर फेंक दिया। विराज जाकर जमीन पर गिरा। वह उठा ही था कि वह उसके सामने आकर खड़ी हो गई। उसी पल हवा के तेज झोंके ने उसके चेहरे से उसके बालों को हटा दिया। चेहरे से बालों के हटते ही उसे देखकर विराज के होश उड़ गए। वहीं दूसरी तरफ कैंप में सभी डरे हुए थे। जंगल से आती उन भयानक आवाज़ों से उनकी रूहें कांप गई थी। ये सब क्या है? एक लड़की ने डरते हुए कहा। पता नहीं हम क्यों यहाँ आ गए, क्लास के एक लड़के ने कहा। ये सब अलीशा की गलती है, उसी की वजह से हम ऐसी खतरनाक जगह पर आए हैं, एक और लड़की ने कहा। उसके बाद सभी अलीशा को दोष देने लगे। उस दिन क्लास में भी निशा ने कहा था कि यहाँ कैंप शुरू होने से पहले पांच लोगों की लाश मिली थी। जरूर यह जगह कोई शापित जगह है, दूसरे लड़के ने कहा। सब लोग अपना मुंह बंद रखोगे, अपर्णा ने सभी को चुप रहने को कहा। ये जगह कोई शापित नहीं है, वह एक घटना थी और ऐसी घटनाएं कहीं भी हो सकती है। अपर्णा ने सभी को गुस्से से घूरते हुए देखा। अपर्णा ठीक कह रही है और वैसे भी रात हो गई है। हो सकता है दो जंगली जानवर आपस में लड़ रहे हो। स्वाति ने भी अपर्णा की बात का समर्थन करते हुए कहा। सबका अलीशा को यूं ब्लेम करना रुद्र को पसंद नहीं आ रहा था। सभी का ध्यान उन आवाज़ों से हटाते हुए रुद्र ने कहा, हम लोग बोनफायर शुरू कर देते हैं। वैसे भी आग जलने से जंगली जानवर कैंप से दूर ही रहेंगे। उसके बाद रुद्र, नील और समीर ने मिलकर बोनफायर शुरू कर दिया। सभी लोग आग के आसपास बैठ गए थे, लेकिन फिर भी उनके कान जंगल की ओर से आती उन आवाज़ों पर ही थी। तभी आरू ने अलीशा की ओर देखते हुए पूछा, अपर्णा कहाँ चली गई? उसकी बात सुनते ही गौरव की आंखें उसे तलाशने लगे। सभी हैरान थे कि अचानक से अपर्णा कहाँ चली गई। वहीं प्रोफेसर का गुस्सा सातवें आसमान पर था। पहले विराज और रोहिणी गायब हो गए थे और अब अपर्णा। एक बार फिर से रुद्र को बोलने का मौका मिल गया था। उसने अलीशा की ओर देखते हुए कहा, विराज की काली करतूतों को देखने के लिए गई होगी। वहीं रुद्र की बात सुनकर अलीशा का मुंह उतर गया। उसकी आंखें अभी भी विराज को ही तलाश रही थी। उस लड़की के चेहरे से बालों के हटते ही अपर्णा ने शॉक्ड होते हुए कहा, रोहिणी। कुछ ही सेकेंडों पहले अपर्णा वहां पहुंची थी। रोहिणी को देखकर विराज के साथ साथ अपर्णा के भी होश उड़ गए थे। उन दोनों को अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। उसकी आंखें अजीब रंग की थी, वह लाल भी थी और काली भी। उसके दांत विराज के जैसे ही भयानक और नुकीले थे।
उसकी ताकत विराज और अपर्णा दोनों ने देख ली थी। रोहिणी, तुम एक वैम्पायर हो? विराज ने हैरानी से उसकी ओर देखते हुए पूछा। मैंने तुमसे कहा था, रायडू से दूर रहो, उसने विराज की ओर देखते हुए कहा। लेकिन तुम इसकी मदद क्यों कर रही हो? क्या तुम्हें भी दमयंती ने भेजा है? विराज ने उसकी ओर घूरते हुए पूछा। मेरे सामने उस दगाबाज और जालसाज का नाम भी मत लेना, रोहिणी ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा। उसकी चीख से पूरा जंगल कांप गया। विराज और अपर्णा ये तो समझ गए थे कि रोहिणी को दमयंती ने नहीं भेजा है, लेकिन वह ये भी जानते थे कि रायडू दमयंती के कहने पर ही अलीशा को लेने और विराज पर हमला करने के लिए आया था। तुम्हें शायद मालूम नहीं है कि इस रायडू को दमयंती ने ही भेजा है, विराज ने रोहिणी से कहा। मुझे मालूम है, रायडू को दमयंती ने ही भेजा है और यह उसका फालतू और वफादार वैम्पायर है, रोहिणी ने रायडू की ओर गुस्से से घूरते हुए कहा। आखिर तुम हो कौन? विराज ने पूछा। वह और अपर्णा तो बिल्कुल शौक थे। उन्होंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि रोहिणी जैसी साधारण दिखने वाली लड़की इतनी खतरनाक और शक्तिशाली वैम्पायर है। इससे पहले कि रोहिणी कोई जवाब देती, अपर्णा ने उससे पूछा, तुम तो बिल्कुल विराज की तरह इंसानों का खाना भी खाती हो। क्या तुमने भी इंसान की कोख से जन्म लिया था? बहुत सारे रहस्य थे जिनके बारे में विराज और अपर्णा जानना चाहते थे। क्या तुम एक पंचभूत हो? विराज ने रोहिणी से पूछा। वह उन दोनों की ओर देख रही थी। उनके सवाल थमने का नाम ही नहीं ले रहे थे। रोहिणी की शक्ल से विराज समझ गया था कि वह उनके चुप होने का इंतजार कर रही है। मैं पंचभूत नहीं हूँ और न ही रायडू है। मैं इकलौती ऐसी वैम्पायर हूँ जिसने एक वैम्पायर की कोख से जन्म लिया था, रोहिणी ने कहा। उसकी बात सुनकर वह दोनों शॉक्ड हो गए। क्या? उन्होंने एक साथ कहा। अधिराज को दमयंती ने अपने खून से और रायडू को पांचों पंचभूतों के खून से मिलाकर दमयंती ने अपनी काली शक्तियों से पैदा किया था। उसके बाद उसने धीरेन्द्र और अमरेंद्र को अधिराज के खून से पैदा किया। वह खुद की औलाद चाहती थी, किंतु वह कभी मां नहीं बन सकी, रोहिणी ने कहा। विराज और अपर्णा हैरानी से उसकी बातें सुन रहे थे। वैम्पायर समाज में जितने भी वैम्पायर है, या तो वह सब इंसान से वैम्पायर में परिवर्तित हुए या फिर उन्हें दमयंती ने बनाया है, रोहिणी ने कहा। दमयंती ने बनाया मतलब? अपर्णा ने पूछा। वैम्पायर्स को अपनी खुद की संतान पैदा करने का अधिकार नहीं था, क्योंकि वैम्पायर की कोख से जन्म लेने वाला वैम्पायर पंचभूतों के समान शक्तिशाली होता था।
जब ये बात दमयंती को पता चली तो उसने उन सब वैम्पायर्स के बच्चों के मरवा दिया जो उनकी कोख से पैदा हुए थे। उसने एक ऐसा कानून पारित कर दिया जिससे कोई भी वैम्पायर अपने कोख से अपनी संतान को पैदा नहीं कर सकता था। रोहिणी ने कहा, लेकिन फिर वैम्पायर समाज में जनसंख्या कैसे बढ़ती है? विराज ने पूछा। जिस भी वैम्पायर को अपनी संतान चाहिए होती थी, वह दमयंती के सामने जाकर विनती करता। उसके बाद यह दमयंती पर निर्भर करता था कि वह उसे संतान सुख देगी या नहीं। उसके बाद वह उस वैम्पायर के खून से उसे एक संतान देती। उसने अपर्णा की ओर इशारा करते हुए कहा। विराज भी अपर्णा की ओर देखने लगा। अपर्णा अपने जन्म के पीछे के राज को समझ गई थी, जो उसे शिवम ने भी नहीं बताया था। इसका मतलब अपर्णा भी? विराज ने पूछा। हाँ, अपर्णा भी उन्हीं में से एक है। मैं इसके खून की महक से ये बता सकती हूँ कि ये परिवर्तित नहीं है, बल्कि यह अपने पिता के खून से पैदा हुई है। रोहिणी ने कहा। उसकी बात हैरान कर देने वाली थी। विराज को ये समझ नहीं आ रहा था कि रोहिणी को इतना सब कैसे पता। तभी अपर्णा ने रोहिणी से पूछा, तुमने विराज पर हमला क्यों किया? विराज भी ये सवाल पूछना चाहता था। रोहिणी ने विराज के दिमाग में कई सवाल पैदा कर दिए थे। विराज इसे जान से मारने वाला था। रोहिणी ने रायडू की ओर तिरछी नजरें करते हुए कहा, अगर तुम दमयंती की साइड नहीं हो तो फिर रायडू को क्यों बचा रही हो? विराज ने रोहिणी से पूछा। वहीं विराज का सवाल सुनकर रोहिणी चुप हो गई। उसने कोई जवाब नहीं दिया। उसे यूं चुप देखकर विराज ने फिर से पूछा, तुम्हारा रायडू से क्या रिश्ता है? रोहिणी की नजरें झुक गई थी। अचानक से उसकी आंखों में आंसू आ गए थे। उसने रायडू की ओर देखा और बोली, क्योंकि आज भी मैं इससे प्यार करती हूँ। रोहिणी ने जब कहा कि वह आज भी रायडू से प्यार करती है, तो ये बात सुनकर विराज और अपर्णा के होश उड़ गए थे। वहीं रायडू की आंखों में आंसू आ गए थे। रोहिणी की आंखों में भी आंसू थे। उसने पलटकर एक झलक रायडू की ओर देखा। वह भी उसे ही देख रहा था। रोहिणी, रायडू ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि रोहिणी ने उसकी ओर उंगली से चुप रहना का इशारा किया और बोली, मुझे तुम्हारे मुंह से एक शब्द तक नहीं सुनना। रोहिणी की आंखों में रायडू अपने लिए गुस्सा और नफरत दोनों साफ साफ देख पा रहा था। विराज और अपर्णा को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। वह दोनों हैरान थे और टुकटुकी लगाए रोहिणी को ही देख रहे थे। तुम और रायडू कैसे? हमें कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, अपर्णा ने हैरत भरे स्वर में पूछा। उन दोनों की ओर देखते हुए रोहिणी ने कहा, भले ही मेरे दिल में आज भी इसके लिए प्यार है, लेकिन मैं इससे नफरत करती हूँ।
ये सुनते ही वह दोनों फिर से शॉक्ड हो गए। इससे पहले कि विराज कुछ पूछता, रायडू ने रोहिणी से कहा, रोहिणी, एक बार मेरी बात तो सुनो। अब कहने और सुनने को बचा ही क्या है? रोहिणी ने गुस्से से रायडू पर चिल्लाते हुए कहा, हम बैठकर बात कर सकते हैं। रायडू की आवाज़ सॉफ्ट हो गई थी। क्या बात करोगे? रोहिणी आंखों में नफरत की आग लिए रायडू की ओर कदम बढ़ाने लगी। जो कुछ भी हुआ था उसमें मेरी कोई गलती नहीं थी, रायडू ने कहा। तुम चाहते तो मेरी माँ को बचा सकते थे, रोहिणी ने कहा। मैं मजबूर था। रायडू के इतना कहते ही रोहिणी ने उसे हवा में उठा दिया। रायडू अपने गर्दन छुटाने की कोशिश कर रहा था। पहले से ही उसकी गर्दन में विराज के जख्म का दर्द था। अपनी कायरता को मजबूरी का नाम मत दो। रोहिणी ने अपने दांत बाहर निकाल लिए थे। अगले ही पल उसने रायडू को एक तरफ फेंक कर मारा। वह जमीन पर जाकर गिरा और जैसे ही वह खड़ा हुआ, उसी पल रोहिणी फिर से उसके सामने आकर खड़ी हो गई और फिर से उसे हवा में उठा दिया। विराज और अपर्णा खड़े खड़े ये सब देख रहे थे। उनकी बातें उन दोनों के सिर के ऊपर से होकर गुजर रही थी। उन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। वह तो बस उन दोनों की बातें और रायडू की पिटाई देख रहे थे। रोहिणी, मुझे मेरी मेरी रायडू का गला दबा हुआ था, उसके गले से आवाज़ भी नहीं निकल रही थी। फिर से रोहिणी ने उसे एक तरफ फेंक कर मारा। जमीन पर गिरते ही रायडू ने रोहिणी की ओर देखते हुए कहा, मैं तुमसे आज भी अपनी जान से ज़्यादा प्यार करता हूँ। अगर आज तुम्हारे हाथ से मर भी जाऊं तो मुझे गम नहीं होगा। मैं समझ लूंगा कि शायद यही मेरी सजा थी। रायडू की बात सुनकर रोहिणी तुरंत उसके पास पहुंची और अपनी दांतों को भींचते हुए उससे बोली, सजा? तुम सजा की बात कर रहे हो? सजा तो मुझे मिली है। पिछले चार हजार सालों से अपने प्यार, अपनी माँ, अपने पिता सबसे दूर रही हूँ। क्या एक बार भी तुमने मुझे तलाशने की कोशिश की? क्या तुमने सोचा मैं कैसे अपना जीवन व्यतीत कर रही हूँ? रोहिणी की आंखों में गुस्से के साथ साथ आंसू भी आ गए थे। लेकिन यह सुनकर विराज और अपर्णा को यकीन नहीं हो रहा था कि रोहिणी चार हजार सालों से ज़्यादा उम्र की है और इतने वर्षों से अकेले रह रही है। वहीं रोहिणी की आंखों में आंसू देखकर रायडू का दिल भी पसीज गया था। उसने रोहिणी के हाथ पर अपना हाथ रखते हुए कहा, तुमने मेरे बगैर चार हजार साल व्यतीत कर लिए, लेकिन शायद मैं कभी न कर पाता। तुम्हारे जाने के बाद मेरे लिए एक एक पल काटना मुश्किल हो गया था। अच्छा हुआ जो दमयंती ने मुझे अनंत नींद की सज़ा सुना दी थी। अनंत नींद का नाम सुनते ही रोहिणी की आंखें खुली की खुली रह गई। वहीं विराज और अपर्णा भी अनंत नींद का नाम सुनते ही चौंक गए थे।
तुम अनंत नींद में थे तो वापस कैसे आए? विराज ने पूछा। उसके चेहरे पर अपने पिता अमरेंद्र को पाने की उम्मीद नजर आने लगी थी। रोहिणी भी रायडू की ओर इसी सवाल के जवाब में देखने लगी। मैं पिछले चार हजार सालों से अनंत नींद में थे। अभी कुछ दिन पहले ही उसने मुझे अनंत नींद से जगाया, रायडू ने कहा। क्या आपको पता है दमयंती वैम्पायर्स को अनंत नींद में भेजने के बाद कहाँ छिपाती है? विराज ने उम्मीद से पूछा। विराज की ओर देखते हुए रायडू ने कहा, दमयंती बहुत शातिर है। वह कभी भी किसी को ये बात नहीं बताती। यहाँ तक कि वह सभी के शरीर को अलग अलग जगह पर छिपाती है, ताकि अगर किसी को नींद से जगाना भी पड़ जाए तो जगाने वाले को पता न रहे कि वहाँ कोई और भी सो रहा है। रायडू के जवाब ने विराज की उम्मीद तोड़ दी। वह निराश हो गया। लेकिन उसने आपको कुछ दिन पहले ही क्यों जगाया? अपर्णा ने रायडू से पूछा। मुझे नहीं पता दमयंती क्यों विराज से इतना घबरा रही है। वह जानती थी कि विराज से मैं ही टक्कर ले सकता हूँ। उसने मुझे अलीशा को उनके पास लेकर आने के लिए अनंत नींद से जगाया, रायडू ने कहा। दमयंती ने तुम्हें अनंत नींद में क्यों भेजा? रोहिणी ने रायडू से पूछा। उसकी आंखों से गुस्सा और नफरत गायब हो गए थे। तभी पीछे से आवाज़ आई, मैं बताता हूँ। प्रोफेसर की चिंता बढ़ती जा रही थी। अलीशा को भी अंदर ही अंदर विराज की बहुत चिंता होने लगी थी। वहीं गौरव भी अपर्णा के लिए बहुत परेशान हो रहा था। कहीं ऐसा तो नहीं विराज अपर्णा और रोहिणी पर जंगल के किसी जानवर से हमला कर दिया हो? आरू ने संभावना जताते हुए कहा। हाँ, हो भी सकता है। अभी कुछ देर पहले चीख पुकार जैसी आवाज़ भी आ रही थी, रुद्र ने एकदम से कहा। रुद्र! अलीशा ने रुद्र को गुस्से से घूरते हुए देखा। ऐसा कुछ नहीं हुआ है, विराज बिल्कुल ठीक है, अलीशा ने कहा। उसकी बात सुनकर नील, समीर, निशा और आरू के साथ साथ रुद्र भी हैरान हो गया। अलीशा की आंखों में विराज के लिए फीलिंग्स उन्हें दिख रही था। दूसरी तरफ गौरव भी रुद्र की बात सुनकर थोड़ा परेशान हो गया था। उसे अपर्णा की चिंता हो रही थी। अपर्णा को कुछ नहीं हो सकता, गौरव खुद से बड़बड़ा रहा था। उसे यूं परेशान देखकर स्वाति ने उसके कंध पर हाथ रखते हुए कहा, किसी को कुछ नहीं होगा। गौरव ने बेबस भरी नजरों से स्वाति की ओर देखा। हम ऐसे हाथ पर हाथ धरे नहीं बैठ सकते, हमें कुछ न कुछ तो करना होगा, समीर ने खड़े होते हुए कहा। लगभग सभी उसकी बात से सहमत थे, लेकिन रुद्र उसकी बात से इत्तेफाक नहीं रखता था। उसने समीर की ओर देखते हुए कहा, तो हम कर भी क्या सकते हैं?
रुद्र, हमें कुछ न कुछ तो करना ही होगा, प्रोफेसर ने रुद्र से कहा और उसके बाद सभी स्टूडेंट्स की ओर देखते हुए बोले, लड़कियां यहीं पर आग के पास रहेगी और लड़के मेरे साथ जंगल की तरफ चलेंगे। हम जंगल के ज़्यादा अंदर तक नहीं जाएंगे। प्रोफेसर की बात से सभी सहमत थे। लेकिन सर, अगर किसी जंगली जानवर किसी पर हमला कर दिया तो? एक लड़के ने पूछा। हमें कोशिश तो करनी ही पड़ेगी। अगर कुछ सुराग नहीं मिलता है तो फिर हम पुलिस को कॉल कर देंगे, प्रोफेसर ने कहा। उसके बाद सभी लड़के प्रोफेसर के साथ चलने के लिए तैयार हो गए। सभी के हाथों में टार्च और डंडे थे। वह सभी जंगल की ओर चल दिए। मैं बताता हूँ। यह आवाज़ सुनते ही सबकी नज़र दूसरी ओर गई। वहाँ चिरायु और शिवम खड़े थे। उनके साथ वैदेही और अभिराम भी थे। उन्हें देखकर विराज एकदम शॉक्ड हो गया। वह चारों विराज और रोहिणी के पास आने लगे। रोहिणी की ओर देखते हुए चिरायु ने कहा, दमयंती ने इसे इसके प्यार को निभाने की सजा दी थी। चिरायु की बात सुनकर रोहिणी ने रायडू की ओर देखा। उसने अपना सिर झुका लिया। उसकी आंखों में भी आंसू थे। इसके प्यार पर शक करना प्यार शब्द को ही गाली देने जैसा है। ये तो तुम्हारे लिए चार हजार सालों तक अनंत नींद में सोता रहा, चिरायु ने रोहिणी की ओर देखते हुए कहा। तभी विराज और अपर्णा की नज़र चिरायु और रोहिणी पर पड़ी। रोहिणी उसकी ओर नफरत भरी नजरों से घूर कर देख रही थी। एकदम से उसका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया था। वहीं रोहिणी को देखकर चिरायु की आंखों में आंसू आ गए थे। मेरी बेटी, इतना कहते ही चिरायु भावुक हो गया। उसका गला भर आया था। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। रोहिणी से ये सब देखा नहीं जा रहा था। अपने पिता के आंसुओं को देखकर उसका गुस्सा तो शांत हो गया था, लेकिन उसके दिल में पिछले चार हजार सालों से जो नफरत पनप रही थी उसे खत्म करना लगभग असंभव था। रोहिणी ने दूसरी ओर मुंह घुमा लिया। वह चिरायु को देखना भी नहीं चाहती थी। विराज और अपर्णा दोनों चिरायु के मुंह से बेटी शब्द सुनकर अचंभित थे। चिरायु की नज़र रायडू पर गई। वह एक तरफ खड़ा हुआ था। वह रायडू को भी देखकर हैरत में था। वह उसे भी चार हजार साल बाद देख रहा था। चिरायु को देखते ही रायडू ने अपना सिर झुकाकर उसे नमन किया। ये देख विराज और अपर्णा अचंभित हो गए। किसी को कुछ समझ नहीं आया कि रायडू ने चिरायु को सिर झुकाकर नमन क्यों किया। आखिर आप और रोहिणी हो कौन? विराज ने चिरायु की ओर देखते हुए पूछा। वहीं रोहिणी एक और मुंह किए खड़ी थी। विराज, मैंने तुमसे कहा था न कि पांचों भूत जिंदा है।
चिरायु ने विराज की ओर देखते हुए कहा। हाँ, मुझे याद है, विराज ने जवाब दिया। वह चौथा पंचभूत और कोई नहीं, मैं ही हूँ, चिरायु ने कहा। उसकी बात सुनते ही सभी के होश उड़ गए। विराज को तो अपने कानों पर यकीन ही नहीं हो रहा था। वह हैरत भरी नजरों से शिवम और अपर्णा की ओर देखने लगा। उन्हें भी उस संबंध में कोई जानकारी नहीं थी। सभी शौक थे। लेकिन आप तो, शिवम ने आगे का शब्द नहीं कहा। उसे चिरायु को ऐसा कहते हुए संकोच हो रहा था। हाँ, मैं दोनों दुनिया के बीच के मुख्य द्वार का पहरेदार था, चिरायु ने शिवम की ओर देखते हुए कहा। तो फिर पांचवा पंचभूत कौन है? अपर्णा ने एकदम से पूछा। सबके दिमाग में एक ही नाम घूम रहा था, लेकिन वह सब चिरायु के मुंह से सुनना चाहते थे। गहरी सांस लेते हुए चिरायु ने कहा, अरुंधति।